रायपुर नाका वार्ड सैतालीस में समस्याओं का जायजा लेने पहुँचे शहर विधायक अरुण वोरा ने लगाई चौपाल। सड़क निर्माण करने 10 लाख रुपए की दी मंजूरी। दुर्ग के रायपुर नाका वार्ड सैतालीस में शहर विधायक अरुण वोरा ने अपने वार्ड के दौरे के दौरान वार्ड वासियों की समस्याओं को देखते हुए वहीं चौपाल लगाकर वार्ड वासियों से जानकारी ली। यहां के नागरिकों ने भूमि का पट्टा दिलाने, सड़क और नाली निर्माण के साथ ही सामुदायिक भवन निर्माण और खेल मैदान विकसित करने की मांग की। साथ ही वार्ड में सड़क निर्माण के लिए वोरा ने मौके पर ही विधायक निधि से 10 लाख रुपए की स्वीकृति दी। इस दौरान वोरा ने महापौर धीरज बाकली और निगम कमिश्नर हरेश मंडावी से चर्चा करते हुए कहा कि वार्ड वासियों की दूसरी मांगों और समस्याओं से संबंधित सभी विकास कार्य नगर निगम के माध्यम से तत्काल पूरा कराया जाए। इसके साथ ही वार्ड में लगे बोर पंप में सुरक्षा संबंधी आवश्यक उपाय करने के निर्देश दिए। साथ ही सबसे ज़्यादा मांग पट्टा देने की मांग के साथ ही वार्ड में खेल मैदान का निर्माण कराने की मांग प्रमुखता से की गई। इसके अलावा वार्ड में सड़क नाली निर्माण कार्य कराने की आवश्यकता भी वोरा ने बताई। वोरा ने कहा कि तेईस करोड़ रुपए की राशि मिली है, सभी साठ वार्डों में विकास कार्य कराए जाएँगे। राशि का सदुपयोग होना चाहिए ताकि आम जनता को इसका लाभ मिल सके। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।